नमस्कार गईकाल सांजना पांच वाग्या थी आज सांजना पांच वाग्या सुधी गुजरात मा कुल COVID-19 ना 362 पॉजिटिव केसिस आवया छे आजे खूब एक सारा समाचारे छे आजे 466 जेटला लोको डिस्चार्ज थाई गया छे सारा एमनी सारवार थाई गई छे चिकीटसा पूर्ण थाईने बिलकुल सारा थाईने घरे पाचा जाये छे परिस्तती अमदाबाद मा गुजरात भर मा एकदम अंकुष हेठल छे बिलकुल स्टेबल छे नियंत्रण हेठल छे आपने जोई शाकिये छे कि आजे जे पॉजिटिव केसेज आवया एना करता पन डिस्चार्ज ना केसेज वधारे छे आजे आज चोबिस कल्लाग दर्मियान जे आपने सार्वार दर्मियान जेटला लोकों नू दुखद मृतियू थायू छे एमा चार एवा लोकों छे के जेमनू मूल मृतियू नू कारण कोविर 2019 नू संक्रमन छे हूँ कही शाकिये प्रात्मिक प्राइमरी कॉज ओफ डेथ कोविर हतू अने 20 एवा लोकों छे के जेमने पहले थी अन्य गंभीर बीमाडी जेने आपने को मॉर्बिड कंडिशन्स कही है पहले थी हतू अने साथे आ कोविड ना संक्रमन पण थवा थी एमनू दुखद अफसान थयू छे आ डिस्चाज रेट जे जोई है आपने एक ग्राफ माँ पन अत्यारे आपने जोई शकिये छे कि आपनी जे डिस्चाज रेट नी परसंटेज हती पहले छेक 15 प्रतिशत हतू पछी घटी ने गुजरात नू 8.7 टका 6.3 टका पछी उत्रोतर 11 टका 20 टका 31 टका अने हवे 16.5 टका एटले भारत नू जे छे इंडियाना आवरेज करता पण आपने रिकावरी टका एकदम आपने जोई है छे अने पोता नी आपनी पोता नी जाच साथे गुजरात नू जे आपने कंपेरिजन करिये तो there is a very steep increase सरस एमा एक वधरो थयो छे आपने जोई शक्ये के discharge जे छे सारा संख्यामा थाई रहा छे इनों अर्थ छे के लोको जे समय सर रिपोर्ट करे छे इमने कई प्रॉब्लम होई सारवार ले छे बिलकुल साजा थे इने पाचा जाये छे घरे अने एज रीते टोटल आपने अत्कियार सुधी जोई है तो जे डिस्चारज थेला लोको छे 3,246 एवा लोको छे के जे पॉजिटिव हता एमने ट्रीटमेंट लीदी आने बिलकुल साजा थे ने पाचा गया छे हवे जे नवी डिस्चारज माटे नी नीती भारत सरकारे अमल मा मुकी आपने ख्याल छे के मा भारत सरकार नी खुब एक हाई पावर्ड टास्क फोर्स होय छे कि जे नी अंदर आवा खुब घणा सारा निशना तो होय छे खास करीने दॉक्टर विनोध पॉल जे नीती आयूग ना मेंबर छे एजरीते डीजी आईसी एमार डॉक्टर बल्राम भार्गव अने एम्स ना सीनिय मोस्ट बे प्रोफेसर्स पन इनी अंदर छे अने बीजा बधा पन सभ्यों छे अवे एमने विश्व कक्षा है अलग-अलग देशों मा पन जे आनी प्रनालिका छे रिसर्च छे खास जर्मनी मा पन जे रिसर्च थयू अतु एना आधारे रिसर्च एऊ कहे छे कि जारे कोई सिंप्टम्स बिलकुल ताव वगेरा जतू रहतू होय छे नॉर्मल थाई जत अने वाईरस शेड करवाथी पन संक्रमन आगड नथी जतू आवू रिसर्च एमने जोयू छे एना आधारे आएक अगत्यों निर्नाई बे दिवस पहला लेवाम आवियू छे एना घणा बदा फ्रीकुंटली आस्ट क्वेस्चिन्स एटले लोकोना मनमा जे प्रश्णों होई एनी पन एक यादी बाहर पाडी छे जे पन अलग-अलग जिल्लाव साथे पन में शेर करी छे अने एना बले मा साथ दिवस हतू छता पन भारत सरकारे आमा दस दिवस नूँ एक हजी कुशन राखी ने एक आपने दिस्चार्ज माटे नी पॉलसी बनावी छे जे थीक कोई डिस्चार्ज करती वकते एवो न बने के थोड़ा पने नी अंदर कोई संभावना होई के संक्रमन भी जाने आपी शके यह रीते भारत सरकारे नीती बनावी छे अने आमा पड़ आपने खास जो ही शके कि अत्यार सुधी पांच हजार नेव जेटला लोको आजनी ता 1246 3246 जेटला लोको छे जेमने आज सुधी आपने डिस्चार्ज करया छे अनी साथे गुजरात एक नवो पहल एपन करियू छे के जेटला लोको डिस्चार्ज थाय छे एमने पड़ आपनी 104 हेल्प लाइन थी फोन करवा मावे छे एक रिपीटडली जे थी के एमने बद् पड़ा रीते बहुत सारा प्रमाणमा मोटा प्रमाणमा लोको डिस्चार्ज थाया छे अवे एज रीते एक वात टेस्टिंग माटे पण अवार नवार पूछ मामा आवे छे आपने ख्याल छे कि आपनी टोटल कपासिटी 3000 जेटली छे पड़ इनी अंदर आपने अमूक रुपीट टेस्ट्स पन करवा पड़ता होये छे अने अलबत आ नवा डिस्चार्ज पॉलिसी थी जे रुपीट टेस्ट्स छे इनू प्रमाण थोड़ू घटियू छे पन छता एवा केसुस जे सिवियर छे एटले mild अने moderate मां भले आपने टेस्टिंग करवानी जरूरत न रहे अने बीजा, कंडिशन्स, लक्षन न रहे तो आपने इमने डिस्चार्ज करवा माटे नी भारत सरकार नी पॉलिसी छेज पड़ आपने जे सिवियर के सीरियस लोको छे जेमने बीजी अन्य पहले थी बीजी कंडिशन्स होय, को मॉर्बिट कंडिशन्स वगेरा एमना माटे डिस्चार्ज आपडे टेस्ट करया वगर करवानी अनुमती न थी अने ए संख्या पन, आपड़ा तियां च्छे, मोटी संख्या च्छे, जेमने दाक्तला तरीके कोई ने ट्रांस्प्लांट करिऊ होय, डायलसूस करिऊ होय, काडियाक प्रॉबलम होय, क्यांसर प्र प्राट प्रेशर वगेरा होई तो एमने आपने टेस्ट करता होई ये छे पन छता आपड़ा तियां जे त्रण हजार जेकली टेस्टिंग नी कपासिटी छे इम आपने जोता रहशू अने जोईू हशे के दाकला तरीके आजे अमुक जिल्लाव मा आपने थुडूक वधारे पन टेस्टिंग करियो छे जेमके द्वारका मां देज रीते महसाना मां पन थोडाक वधारे प्रमाण मां करेजे भरूच मां पन प्रमाण मां वधारे टेस्टिंग करेया छे अने एणी सरखामणी माँ गैकाल आप्डे जोहां तो धाक्ला तरीके जूनागड डिस्ट्रिक्ट जे छे एणी अंदर आपने वधारे प्रमाण मा टेस्टिंग करया छे अने एज रीते गईकालनों आपने अंक जोईए तो पंच महाल मा पन थोड़ाक प्रमाण मा वधरे आपने टेस्टिंग करया छे तो आ रीते वी कीप आपने अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट्स ने आनी एक लाब मने टेस्टिंग करवा थी कि आपने कोई आवा केसुस बीजे रही न जाये माटे आपने एक आवी रण मीती बनावी छे कि अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट्स ने पण आपने थोड़ूक वारा फर्थी जे आपनी टेस्टिंग नी मर्यादित कपासिटी तो छेज 3000 जेटली पण इने आपने अलग-अलग विस्तारों मा वारा फर्थी अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट्स ने वधारे आपिये छे एज रीते थोड़ाग दिवस पहला पंच माल ने थोड़ूक वाधारे आपियो अतुँ एज रीते गांधी नगरने थोड़ूक वाधारे टेस्टिंग आपियो तुँ अने एज रीते साबर काथा मा पण वधारे टेस्टिंग करवा मा आवियोतु। यह आ रीते आ टेस्टिंग जे छे एने आपने अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट्स मा एवी रीते कोई टार्गेट जेवू होतु नाथी। पन डिस्ट्रिक्ट्स ने वाराफर्थी आपने एंकरेज करिये छे के वधारे टेस्टिंग करे बध्धाज जिलाओ जे थी के कोई आवा पॉजिटिव केसुज होई तो तरत आपना ध्यान पर आवे। अने फरी धाक्लातरी के बेतरण दिवस पहला पूलिंग नूँ पण आपने लाब अत्यारे करिये छे अने अर्वली जिल्ला मा पण बहुँ मोटा प्रमाण मा टेस्टिंग करे आता एना पहला मही सागर मा पण वधारे करियो तुँ तो आरी ते आएक डाइनेमिकली आप परने रियल टाइम डेटा अने अनालिसिस करवा माटे अने अक्शन देवा माटे पण अनुकूल रहे अने आ बद्थी परिस्तिती जोता है जे फरी जे डिस्चाज ना ग्राफ्स तमें जोया छे डिस्चाज ना अंक छे बिलकुल अमदाबाद पन स्टेबल छे गुजरा परिस्तिती अंकुष हेठाल छे नियंत्रण हेठाल छे अने आपने छेला चोबिस कल्लाक माजे टोटल आपने वाद करी हम ना के अत्यार सुधी जे पॉजिटिव दर्दी छे आट हजार नौसो चार पॉजिटिव केसिस टोटल आवया छे अने एमां ती जे आक्टिव द पांच हजार नेव एवालोकों छे कि जे बिल्कुल स्टेबल छे रूम एर पर छे अत्वा सामान्य ओक्सुजन पर छे अने जे टेस्टिंग अत्यार सुधी नी आपने टोटल फिगर जोई है तो एक लाक ओगणिस हजार पांसो साड़ात्रिस वन लाक नाइटीन थाज़ प्लाटफोर्म द्वारा फ्लोरंस नाइटिंगेल जेने दयानी देवी पन केवाम आवे छे एमनू जन्म दिन आजे छे आपने बधा जानिये छे के क्रिमियन वार दर्भ्यान एमने लेडी विद लांप पन केवाम आपतू हतू एक दीव लईने आखा वार्ड्स मां त्यारे जे बद्धा त्याना जे एक आखु लड़ाई हतू क्रिमियन युद्ध एनी अंदर जेटला पन सैनिको इ एमने खास त्रण योगदान आपियो हतू अने ए बहुच जानिता चे परसनल हाइजीन ने पड़ एमने खूब प्रॉपगेट करियो एटले आपने बधा पोता नी एक वाईयकतिक स्वच्छता सिमिलरली एमने खास जे आपने कहिये छे हांड वाश एटले आना माटे पण इमने अत्यारे पण आपने वारवार कहिये छे क्या आपना बध्धा माटे जरूरी छे क्या आपने हात धुवानू बिलकुल अने आ एक मात्र एक टेव थी एक प्राक्टस थी कोरोना थी आपन एटले सीधा आरीते दोवानू, यू एटले उल्टा, उल्टा हाथ, पच्छी M एटले मुठी, बन्ने मुठी, पच्छी A अंगूठा, एने पण सरस्रीते साबुन थी दोवानू, नक, नेल्स ने पण N सुमन, अने पच्छी छेले कलाई, एटले आरीते हैंड वाश, बिल्कुल सुरक्षित राखी शक्ये, आजे एक खूबज सरस् एक सकसे स्टोरी छे, साफले गाथा छे, तमने बधा साथे शेयर करवा बांगिये छे, जारे पण कोई माबाप ना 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 बाढको मांधा पड़े, तो कोई पण माबाप होई तो बिल्कुल एमने इहरान थ जता होई छे, बिल्कुल घबराई जता होई छे, अने एज रीते, आलीम इद्रिश अने एमना पत्मी, ए पण आवाज एक दंपती हता कि जेमना ना ना बाढको, अने एक केवा ना ना बाढको ये 15 महिना नी उमर ना ट्विन्स हता, जोडिया बाढको अबदुल अने फा एक वाजान अगर वटवा मां रहता आता अने आ जयारे इमने खबर पड़ी क्या बनने बालकों ने आवीरीते तकलीफ छे कई तकलीफ हती कि इमने उद्रस हतू पची ठंडी लागती हती बालकों ने चका मां शरीर मां राश्रस चका मां पण थही गया था अठ्वाड आती इतले तरत जया बालकों ने शिविल होस्पिटल और आपनी कोवेड बार्सो बेड़नी जे त्या लगी गया अने इमनी कंडिशन त्यारे बऊच सारी ना हती बालकों नी तरत ज त्याना डॉक्टर्स और नर्सों जे एमने औक्सुजन पर मुकी दीदा अने ए दिवसों न चिन्ता हाती के इमना बालकों कई रीते आमाती बाहर निकल शे पन सिविल होस्पिटल ना स्टाफ और डॉक्टर्स ए खूब इमने सांत्वना आपी खूब जे एमनू मौराल जे छे बूस्ट करियू अने कैछे के इमना लीधे एमना जे घबरामन इमना मां हातू एपन घ होस्पिटल ककशा है तो रहा जोग्य अनु होस्पिटल कक्षय अ मने बालकों माथे योग्य एमना माथे पोशन आहार हतू एमनी उमरने अनुरूप य। पन आपवाम आवी होतू और य॥्चाल बात सोप पचित तेल कासका अब अलो य॥िक्ट मा पण आपवाम आवी हती आने सरस्रीटे सानिटेशन एटले बाड़कों नी स्वच्छता सुखाकारी आपन अने त्या बिल्कुल सरस्रीटे एमनी देखरेक राकवा मावी दॉक्टर्स पन अने त्रणेक वख़त दिवसमा आफता था नर्सुस पन ख्याल राकता था आने मानसिक रीते पण बिल्कुल घबराय नहीं एना माटे पण मोटिवेट करता था आने मेंटल वेल्बींग माटे पण काउंसलिंग करता था अने आब द्धी एमनी एक हुफालू, कैर अने ध्यान ना लिदे एटलू बदू सरस हतु के एमने एकाद बाड़क ने नर्से ना हाथ माँ पण मुखी ने जारे बीजा बाड़क नी कंडिशन एमने म लागे कि वधारे थोड़ी कपरी हती तो ये बाड़क साथे रहता तो एक बाड़क में बिल्कुल नर्स बहन ना हवाले पण राखी ने एरीते आ बनने कपल जे चे आरीते त्या आ बाड़को ने बिल्कुल नर्स बहनों पन बहुत सरस रीते ख्याल राखती हती अने आजे ए बनने बाड़को एकदम साजा थाईने पाचा गया छे एमनी एक विडियोग्राफी पन आजे तमारी साथे शेयर करशू एटले आ रीते अनेक खूबज आपने बधाने प्रेरणा मड़े सक्सेस स्टोरी जेटले आ आलीम इदरीस भाई ना जे बे ट्विन बाड़को छे एने इमना पत्नी ना जे बाड़को अब्दूल आने फातिमा नी आ एक बहुत सरस रिकावरी नी स्टोरी छे जे शेयर करवा मा आवी रही छे तमारी साथे तो आ रीते लेट एस आल बी प चल छे आपने बद्धा पन पूरे पूरो सहकार आपिए सावचेत रहिए औने कोवेड नी परिस्तती थी बिलकुल आपने बद्धा एनी लड़ाई मां युद्ध मां बिलकुल आपने जीती शो नमस्कार नमस्कार कल शाम के पांच बजे से आज शाम के पांच बजे तब गुजरात में 362 कोवेड के पॉजिटिव केसुज हुए हैं इस अरसे में चार ऐसे लोग हैं जिनका दुख़द अफसान कोवेड के संक्रमन की प्रात्मिक वजह से हुई है और 20 ऐसे लोग हैं के जिनका दुख़द अफसान पहले से अन्य गंभीर बीमारी से वो पीरित थे वो उनके दुख़द अफसान का प्रात्मिक कारण होगा लेकिन उनको कोवेड का भी संक्रमन हुआ था तो वो एक सेकंडरी कॉज ओफ डेथ होता है आज खास हमें एक बहुत अच्छी खबर अब सबसे शेर करना चाहेंगे कि 466 जितने लोग बिल्कुल जिन्होंने चिकीटसा ली इलाज कोवेड के लिए की गई थी अच्छे होके वापस अब घर जा रहे हैं 466 ऐसे लोग है 466 इसको अगर देखें के तो आज गुजरात में जो डिस्चारज रेट है चत्रिस दर्शमलव चार पांच प्रतिशत 36.45% और ग्राफ भी आज हम शेर कर रहें आपसे आप देख पाएंगे कि इसमें एक बहुत अच्छा एक बढ़ोतरी हुई है हमारी डिस्चारज रेट में और इसको अगर पूरे अभी तक का टोटल डिस्चारज अगर हम देखें तो 3,246 जितने लोग डिस्चारज होके अच्छे होके वापस घर गए हैं और अभी तक जितने पॉजिटिव केसे हैं 8,904 और आज जितने स्टेबल केसे हैं 5,090 और वेंटिलेटर पर 30 जितने लोग हैं और जो टेस्टिंग का अगर अभी देखा जाए तो गए 24 घंटे में 3,066 जितने टेस्ट समने किये हैं और इसके साथ एक खास बात कहना चाहेंगे आज कि अलग-अलग जिलों में जो टेस्टिंग होता है इसे हम रोजाना चेंज करते रहते हैं ताकि ऐसा एक भी क्षेत्र न रह जाए जिसमें कम टेस्ट्स होए हैं तो इस तरह से टेस्टिंग की मात्रा और टेस्टिंग का प्रमाण हम बिल्कुल हमारी जो क्षमता है 3000 तक टेस्ट करने की उसको याद रखते हुए उसको ध्यान रखते हुए अलग-अलग जिलों में से बांट के हम टेस्टिंग करवा रहे हैं तो सबसे अनुरोध है कि अपने मोबाइल फोन में आरोग्य सेतु आप डाउनलोड करें जिससे कि हमारी सुरक्षा कवच बनी रहेगी और बिल्कुल अपना ख्याल रखें आयूश की जो पधतियां कही गई हैं उसको भी अपना है और कोविड का संक्रमान है उसके सामने आप लड सकते हैं नमशकार नमशकार बट्वें 5 p.m. yesterday and 5 p.m. today we've had 362 cases of covid positive in Gujarat we've had 466 people who were suffering from covid but underwent successful treatment and have actually got discharged during these 24 hours we've had four people who have unfortunately passed away with covid as the primary cause of death there have been 20 other people who've also unfortunately died with other severe comorbid comorbidities or underlying conditions as the primary cause of death but they also contracted the infection of covid and they have also unfortunately passed away if you now look at the discharge rate we will realize that this number has grown significantly and today we have a discharge rate in Gujarat of 36.45 percent as shown in the graphs this has been steadily increasing and we have today even gone beyond the average of India 32.17 percent and we also want to share that the total number of people discharged so far is five thousand and nine three thousand two hundred and forty six I repeat the total number of people discharged till now is three thousand two hundred and forty six the total positive people that have been tested until now is eight thousand nine hundred and four and of the patients who are active which means they are under active treatment five thousand and ninety are stable and there are thirty who are critical under ventilatory care of the of the pandemic and the only one lakh nineteen thousand five thirty seven tests that have been conducted so far three thousand sixty six were carried out yesterday that is in the last 24 hours we have a very very heartwarming story for you today to celebrate and appreciate the excellent work that are covid warriors whether they are in hospitals on the ground and surveillance and especially our nurses that are do that they are doing especially on the occasion of the international nurses day today whenever children and especially tender young babies fall ill parents get very very upset and they really get very worried and tense when both their 15 month old twins two babies abdul and fatima fell ill during this national health emergency they reside at kwajanagar vatwa and on 22nd of april these babies were both admitted to the civil hospital covid 20 covid hospital in the civil hospital campus with complaints with complaints of cough cold and body rashes both the babies were put on oxygen as they their condition was not very good they were positive for covid and remembering their condition their father alim idris says that he and his wife were in utter despair and it is then that the doctors and nurses at the civil hospital counseled them took care of them actually told them not to get a they were afraid and they were afraid and they were afraid and they were afraid and they really allayed their fears Fatima who was one of the twins this baby was with her father while the other baby abdul was with his mother and they were provided timely appropriate food which was for them appropriate for them and they were also given a special kit with a towel bath soap oil comb etc by the hospital hospital made them feel at home and the nurses the doctors the doctors the doctors the doctors the doctors there would regularly come there would regularly come there they would the babies would be regularly sponged the entire sanitation there was very good and clean the doctors and nurses really mentored them held their hand through this difficult period and finally both the children were discharged and the couple is truly indebted to both the doctors the nurses and the entire team at the covid hospital in the civil hospital in the civil hospital campus and this is a very heartwarming success story we will be sharing a short video of these this couple and their twin children the babies who were unwell and then became well subsequently so we again request all of you to download the app called Arugya Setu on your mobile so that it gives you a security and it gives you a special protection and it gives you a special protection against this disease we also request all of you if you believe in it to follow the guidelines given by the Ayush ministry for example for the last several weeks for over a month and a half we have been very very aggressively and actively distributing a lot of Ayush medicines on a prophylactic basis to boost the immunity of all our citizens especially the elderly and comorbid people so we'd like to again request all of you if you have faith do take Arsenicum album which is a homeopathy medicine which would significantly improve your immunity and help you fight against this disease on that note we'd like to again congratulate and wish all our nursing staff our nursing the sisters and brothers who are doing this very very special phenomenal work in the hospital wards during this time time of a global pandemic and on the birthday of the lady with the lamb Florence nightingale which is celebrated as the international nurses day and again appreciate the excellent work that all these covid warriors are actually doing they're the frontline workers doing a phenomenal job on the ground namaskar ister for example for a wish yes nurse hospital if you have health problems nurse etic